हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने चारा हूँ कि कैसे आप अपने iqz7 android phone में आप जो है आई प्रोटेक्शन सेटिंग को आप सेडियूल कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह आई प्रोटेक्शन सेटिंग जो है ना सेडियूल होने के बाद ही सेटिंग कैसे गाम करती है और यह सेटिंग जो है ना पूरी डिटेल में मैं आपको इस वीडियो में बताऊँ इससे चल्ली वीडियो को ष्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो सेटिंग पेज उपन करना है नीचे आना ना यह आपको आपको और यह ज़्लोट उपशन मिलेगा sunset to sunrise लिखा हुआ है तो इसे आपको select करना है तो यहाँ पर यह जो नीचे की side देख रहे हैं na turn on at custom time इसे आप जो है na select करके आप यहाँ पर time के according आप जो है यहाँ पर यह आई protection आप schedule कर सकते हैं जैसे आपको कब सुरू करना है और इसे कब खतम करना है तो यह custom time से आप यह time के द्वारा आप इसे set कर सकते है आई protection को लेकिन यह easy रहता है थोड़ा सा sunset to sunrise इसके सामने आले बटन को अगर आप select करेंगे तो यह blue color में on हो जाएगी setting ठीक है setting on हो जाएगी sunset to sunrise और यह setting आपकी schedule हो जाएगी इस तरीके से ठीक है तो अब यह setting schedule होने के बाद काम कैसे करेगी यह मैं आपको बता देता हूँ जब भी आपका sunset हो गया यानि कि शाम हो जाएगी आपकी शाम से जैसे आपकी शाम हो जाएगी तो आपका जो आई protection है यह आपकी setting on हो जाएगी automatic ठीक है जैसी शाम होगी तो यह मैंने आपको बटन दबा के दिखाया है इस बटन को आपको जाएगी ठीक है और साम से लेगे पूरी रात आपकी यह आई protection setting इसी तरीकी से रहेगी ठीक है इसमें क्या होता ना आई protection on होने से आपकी mobile phone की display थोड़ी black या थोड़ी red सी होता थी जो भी आप देखके बोल सकते है ठीक है तो इससे क्या होता है हमारी आखों पे ना light का effect क इसलिए हम जो है आई protection setting को schedule कर सकते हैं और यह everyday automatic setting जो है ना automatic on हो जाएगी आपकी शाम के समय ठीक है और यह अगले दिन जब sunrise होगा है यह सुबा सुबा हो जाएगी ना तो आपकी यह जो setting है आई protection यह आपकी automatically off हो जाएगी ठीक है इस तरीके से और आपकी mobile phone की जो display है यह normal condition में आ जाएगी ठीक है और यहाँ पर यह सबसे नीचे intensity देख रहे हैं यह option यह जो आपका intensity है यह आप इसे कम या जादा कर सकते हैं अगर मैं इसे जादा करूँगा इस तरीके से जादा करूँगा तो आपकी display और भी जादा red सी हो जाती है ठीक है इसे अगर मैं जितना किसे काम करती है schedule होने के बाद दीक है